जहीं दोस्तो स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल पर दोस्तो इस वीडियो के अंदर हम आपको ITR1 बरके दिखाएंगे अगर आपकी salary की income आती है तो आपको दोस्तो forum 16 मिलता होगा बहुत सारे लोगों को उनके employer से form 16 मिलता है इस form 16 के दो पार्ट होते हैं दोस्तो part A और part B, part A इंदर जादा information आपके काम की नहीं होती है, part B पर simply आपको आजाना है यहाँ पे जैसे आएंगे तो दोस्तो आपको यहाँ पे जिसने आपको यह forum 16 दिया है उसका address आजाएगा, यहाँ पे आपका name or address आजाएगा, यहाँ पे pen number और 10 number आजाएगा आपके deductor का जि year है वो 23 होगा और यह जो 1423 से 31 23 का financial year भी दोस्तो यहाँ पे आ चुका है, अब इसके बाद में अनेक्स्चर 1 आ जाएगा, यह देखिए आपको यहाँ पे detail of salary paid की यहाँ पे detail आ जाएगी, weather opting for taxation under section 115 BAC, दोस्तो यह होता है new tax regime और old tax regime, आपने सुना होगा new tax regime की अंदर पे tax rate कम होता है और old tax lab में आपको tax का slab तो जादा होता है, लेकिन वहाँ पे deductions आप ATC, ATD वगरा की ले सकते हैं, तो इस तरह से दोस्तो यह देखिए आपका forum 16 के अंदर gross salary part A, 171, 172 और 173, तीन तरह की basically आपको यहाँ पे income मिलती है, जो कि आपको अपने income tax portal पर भरनी है तो जैसे ही दोस्तो आप अपने income tax के portal पर आ जाएंगे, सबसे पहले आपको services के अंदर जाना है, annual information statement के अंदर जाना है, proceed पर click कर देना है, तो यहाँ पे AIS नाम का आपको एक folder दिखाई देगा, financial year दोस्तो यहाँ पे 22-23 करना है, जब 26 AS form देखेंगे तो assessment year 23-24 करना है, ल interest from others आ रहा है, तो इस तरह से तीनों की income जो आपकी 6-54-307, यह देखिए दोस्तो 6-54-307, इन तीनों ही salary को जोडते हैं, अगर हम 17-1, 17-2, 17-3 को, तो 6-54-307 हमारी आ रही है, और वही income हमारी यह देखिए दोस्तो, हमारी इसके अंदर भी आ रही है, आपकी जो AIS था, तो इस तरह से आपको यहाँ पर confirm कर लेना है, कोई और भी income हो तो वह आपको दिखा देना है, इसके साथ में दोस्तो आपको e-file के अंदर जाके, income text return के अंदर जाके, view form 26AS में भी जाना है, confirm पर click करना है, I agree पर click करना है, proceed पर click कर देना है, अब view text credit करेंगे दोस्तो, assessment year तो नीचे यह देखिए, आपको salary की income आ चुकी है, 6,54,307, वो same की same आपकी वहाँ पर भी आ रहे थी, अब income text portal पर आने के बाद में, file now पर click करेंगे दोस्तो, assessment year यह तमारा 23-24 होगा, mode हम online करेंगे, continue पर click कर देंगे, start new filing पर हम click करेंगे दोस्तो, individual पर जाना है, continue पर click करन है, कौन सा ITR का form जाएगा, अगर आपके पास form 16 है, और only salary की income है, या ब्याज बगरा की income है, तो ITR 1 जाएगी, process with ITR 1, let's get started पर click कर देंगे, dialogue से ज़्यादा income है, तो यह select करेंगे, otherwise other select करके हम continue पर click कर देंगे, अब दोस्तों हमसे यह personal information पूछ रहा है, यह देखिए, personal information प employment की हम में, जहां से salary आ रही है, वो central government है, state government है, क्या है, तो आपको जैसे भी आपके उपर applicable होता है, हमारा bank है, दोस्तो central government का है, हम ITR बर रहे हैं, 1391 में, due date से पहले, जुलाई के बाद में होगा, तो 1394 आ जाएगा, और भरी हुई return को change करना चाते हैं, तो 1395 आ जाएगा, इसके बाद में दोस्तो ये पूछ रहा है, कि आप new tax regime में जाना चाते हैं, नहीं, अगर आपने नहीं जाना है, तो simply आप no कर देंगे, अगर जाना चाते हैं, तो simply दोस्तो आपको yes करना है, तो ये कह रहा है, कि अगर आप new tax regime में जाते हैं, तो standard deduction chapter 6A, ये किसी भी तरह के कि आप कोई छूट नहीं मिलेगी तो ठीक है जी हमें कोई छूट नहीं लेनी है इसके बाद में एक bank account आपका यहाँ पे add होना जुरूरी है और उसे यहाँ पे click कर देंगे select for refund और उसके बाद में confirm पर click कर देना है तो इस तरह से personal information हमारी complete हो गई है 64307 दोस्तों हमने कुछ भी नहीं डाला है लेकिन automatic आ रही है gross total income हम यहाँ पे simply आ जाएंगे skip the question हम कर देंगे yes पर click करेंगे दोस्तों तो हमारे पास में gross salary की detail आपको पता होगा AIS TIS का जो forum 16 होता है वो online भी चटता है और online चटने के बाद में सारा का सारा जो data है दोस्तों व 649807 हमारे forum 16 में 649807 था और 4500172 का था अगर आपके पास में यहाँ पे automated अपने आप address जो है update होके नहीं आ रहा है तो आप क्या करेंगे उसे manually डाल देंगे जो की information थी 171, 172 otherwise आपका यहाँ पे auto-populate होके आ जाएगा हमें कुछ भी ज़्यादा information नहीं डालनी है दोस्तों हमें 50,000 की नहीं मिली है क्योंकि हम दोस्तों यहाँ पे new tax regime में जा रहे हैं यह देखिए standard deduction 45,000 पर यह पुराना 40,000 मिलती थी वो दिखा रहा है अब हमें simply save पर click कर देना है यह retirement benefit वगरा ऐसा कुछ error देता है तो आप simply उसको delete कर देंगे दोस्तों ताकि आपको यह बार बा error ना दे delete करने के बाद में हम वापस आएंगे save पर click कर देंगे तो हमारी दोस्तों वो income हो गई है save salary की income डालने के बाद में हमें income from other source के अंदर को income tax का refund है हमारा कोई saving का ब्याज है तो add another के अंदर जो भी income होगी हम जोड़ देंगे यहाँ पर house property की income दोस्तों आपको दो लाकर प्यतक का ब्याज आप यहाँ पर डाल सकते हैं लेकिन हम new tax regime में जा रहे हैं तो हमें कोई भी छूट यहाँ पर नहीं मिलने वाली है simply confirm पर click कर देंगे कोई reduction लेना चाहते हैं दोस्तों आप ATC, ATD वगरा यह देखिए ATCCD2 की छूट अपने आप ही दे रही है हमा कैसे आप नीचे आएंगे दोस्तों तो यह देखिए ATCCD2 की छूट मिल रही है उन्होंने NPS का contribution तो 63,000 था लेकिन 45605 की छूट आपको यहाँ पर मिलनी है तो 45605 की छूट आपको यहाँ पर बरके आ रही है हम skip the question कर देंगे yes कर देंगे तो इसका मतलब है कि हमें ATCCD2 की चूट मिल गई है ATD, ATG, TTB, TTA, Saving के ब्याज की छूट लेनी है लेकिन new tax regime में आपको मैं फिर से बता रहा हूँ कोई भी चूट नहीं मिलती है तो हमें simply क्या है loading लेने के बाद में यहाँ पर confirm पर click कर देना है ताकि हमारा जो अगला step है वो आ जाए तो confirm करने के बाद में tax paid है वहाँ पर click कर देना है तो tax paid के अंदर दोस्तो हमारा 24,306 रपय का tax है वो paid किया जा चुका है as a TDS तो हम उसको confirm कर देंगे 24,306 और हमारा tax बनता कितना है 24,305 मलब जितना हमारा tax बनता था दोस्तो उतना tax उन्होंने already काट लिया है एक रपय फा जैसे हम यहाँ पर proceed पर click करेंगे तो हमें यह बता देगा कि आपको ना तो refund आएगा और ना ही आपको कोई extra tax बरने की जरूरत है तो जितना tax बनता था हमारा कटा है preview return के उपर जाएंगे दोस्तो यहाँ पर click करेंगे I agree के बाद में last में proceed to preview पर हम click कर देंगे तो हमें फि जुका है तो और proceed to verification पर हम जाएंगे दोस्तो यह बोलता है e-verify now यह recommend करते हैं कि ITR हाथों आती आप भरें और उसको verify भी कर दें 30 दिन का time आप मत लीजिए ताकि आपको income tax department से किसी दिक्कत का सामना ना करना पड़े continue पर click करें 30 दिन के बाद आप return भरते हैं तो उस दिन क करते हो दोस्तो 30 दिनों के बाद में 30 दिनों तक तो कोई issue नहीं है 30 July से 30 August आपका निकल गया और 1 September को इस ITR को verify करते हो तो यह माना जाएगा आपने वो ITR 1 September को भरी है तो यह return दोस्तों belated हो जाएगी आपकी और आपको उसमें 5000 पर की late fees देनी पड़ेगी I would like to verify अधार OTP continue पर click करेंगे I agree अधार OTP generate अधार OTP करेंगे दोस्तों तो आपको जो आपके अधार वाले mobile number पर OTP आएगा वो डाल के validate पर click करना है अगर आपका अधार OTP सही है तो वहाँ पे are you sure to want to submit your return आप सच में submit करना चाहते हैं आप उस पर click कर देंगे simply तो आपकी यह ITR submit हो हैं लेकिन कहीं जगहें पर दोस्तों ITR acknowledgement के साथ साथ में ITR का computation भी मांग लिया जाता है तो इस तरह की कोई आप दिक्कत का सामना करें तो आप हमसे संपर कर सकते हैं इस वीडियो से related income tax related कोई भी doubt query question हो आपका तो आप simply comment box में comment कर सकते हैं हमें mail drop कर सकते हैं हमारे social media handles जो हम हमें दिये हैं नीचे उन पर हमें follow कर सकते हैं उन पर भी हाप हमें message कर सकते हैं तो इस तरह से new tax regime में हमने forum 16 के हिसाब से अपने ITR भरी दोस्तों forum 16 में देख सकते हैं आप salary की income deduction की income और कितना tax बनता था वो सारी की सारी income यहाँ पे अपनी detail आई हुई है तो इस तरह से जय हिंद जय भारत